नशे में तेज रफ्तार से गाड़ी चला रहे युवक ने एक दूसरे कार को डैश मारकर ऑटो और बाइक को टक्कर मारी। इस घटना में बाइक चालक, पुलिसकर्मी और ऑटो चालक गंभीर जख्मी हुए। तेज रफ्तार कार ने सामने चल रहे ऑटो और बाइक को चपेट में ले लिया। हादसा रविवार को रात करीब साढ़े नौ बजे दहगांव में होटल सनराइज के समीप कल्पतरु नर्सरी के सामने हुआ। इसमें पुलिसकर्मी सहित दो लोग जख्मी हो गए।
प्राप्त जानकारी के अनुसार कार क्रमांक M H forty B J nine six five four Dahegaon से कोराड़ी की दिशा में जा रही थी। उसमें चालक सहित दो युवक सवार थे। कल्पतरु नर्सरी के सामने चालक का स्टीयरिंग पर से नियंत्रण छूट गया, जिससे कार अनियंत्रित होकर बाजू से जा रहे चार पहिया वाहन से टकरा गई। इसके बाद सामने चल रहे ऑटो क्रमांक M H forty nine A R nine two five five और बाइक क्रमांक M H twenty nine Y six zero two five को टक्कर मारकर रोड के नीचे उतर गई। हादसे में बाइक सवार पंकज विश्वनाथ गोमेकर गाडगे नगर nagpur गंभीर रूप से घायल हो गए। वे पारशिवनी पुलिस स्टेशन में सिपाही हैं। उन्हें nagpur के निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया है। ऑटो चालक जियाउद्दीन शेख भालदारपुरा nagpur को भी चोटें आई हैं। उसे पाटन सावंगी के प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र ले जाया गया है। सूचना मिलने पर खापरखेड़ा थाने के पीएसआई द्वय नीमगढ़े और राजेश पिसे सहकर्मियों के साथ घटनास्थल पर पहुंचे। कार में कोराड़ी निवासी किरण घंगारे और उसका एक साथी सवार होने की बात कही जा रही है। सावनेर के हितेश बंसोड़ ने अपने एम्बुलेंस में ऑटो चालक को पाटन सावंगी के अस्पताल में भर्ती कराया। उन्होंने वीडियो के माध्यम से घटना की हकीकत बताई। INBCN के लिए अरुण महाजन की रिपोर्ट।